Hello guys, welcome to our YouTube channel The Online Education Point. आज हम आपके लिए Navy और एयरफोर्स के एक Mock test लेकर आए हैं और ये Mock test आपको बेसिकली Navy के पैटर्न पर आधारित मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर में आपको बताना है choose the correct form of verb to fill in the blanks. आपको बताना है कि कौन सा वर्ब फॉर्म करेक्ट होगा इस फिल इन the blanks के लिए। एंड आपका क्वेश्चन है सिक्स नंबर में I hope my prayer will be dash. I hope my prayer will be dash. And आपके फर्स्ट ऑप्शन में है here, second में है हियर्स, थर्ड में है हियर्ड एंड फोर्थ में है हियरिंग। सो जो सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, will be के बाद आपको जब भी यहाँ पर बी दिखे, कोई भी, जैसे आपको मॉडल ऑक्सिलरी के बाद बी दिखे तो वहां पर आप वर्ब का भी थ्री फॉर्म यूज करेंगे और भी थ्री फॉर्म आपको सी नंबर में दिया हुआ है। ठीक, सो सिक्स का सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है the officer dash, the officer dash talk to talk you, the officer dash to talk you. And आपके फर्स्ट ऑप्शन में है वांट, सेकंड में है is way is wanting, third में है वांट्स, फोर्थ में है हैज वांटेड। ठीक, जो सेवेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यानी वांट्स आपका the officer wants to talk to you. Next देखते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है एट नंबर में they dash their old car last year, they dash their old car last year. And आपका फर्स्ट ऑप्शन में है सेल, सेकंड में है सोल्ड, थर्ड में है have sold and fourth में है सेलिंग। जो एट का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, बी नंबर क्यों करेक्ट होगा? क्योंकि यहां पर लास्ट ईयर दिया हुआ है, यानी ये पास्ट वर्ड है और पिछले जो Mock test है उसमें मैं पास्ट वर्ड बता चुका हूं कि, कि जहां भी पास्ट वर्ड हो वहां पर आप, आप पास्ट टेंस का यूज करेंगे। ठीक, और पास्ट टेंस ये एक ही है सोल्ड, तो they sold their old car last year. Next देखते हैं। नेक्स्ट है नाइन्थ नंबर में he was much, he was much dash by the news, he was much dash by the news. And आपका फर्स्ट ऑप्शन में है सेक, सेकंड में है सुख, थर्ड, थर्ड में है जो सेक्स और फोर्थ में है सेकेंड। जो नाइन्थ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, डी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। क्यों करेक्ट होगा? क्योंकि यहाँ पर देख रहे होंगे एक वाज लगा हुआ है और फिर यहाँ पर आप देख रहे होंगे बाय द न्यूज लगा हुआ है, यानी ये पैसिव फॉर्म है। जब पैसिव फॉर्म आपको दिखे तो आप वहां पर मालूम है कि आपको कैसे कौन सा वर्ब यूज करना होता है। पैसिव फॉर्म में we three यानी सेकेंड आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं टेंथ नंबर में एफ आई बी है, यानी फिल इन द ब्लैंक्स है, और जो इसका बताना है कि कौन सा करेक्ट प्रीपोजिशन होगा। ठीक, और टेंथ नंबर क्वेश्चन है, फर्स्ट नंबर में है, टेंथ नंबर में attend dash your work and stop talking, जो एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है टू, सेकंड में बाई, थर्ड में फोर्थ एंड फोर्थ में विथ है। जो टेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। अटेंड के साथ टू का उपयोग किया जाता है, attend to, attend to your work and stop talking. ठीक, आप इसे नोट कर सकते हैं कि अटेंड के साथ टू का इस्तेमाल होता है, यानी ये फिक्स प्रीपोजिशन है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट इसमें भी प्रीपोजिशन भरना है एंड आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो इलेवेंथ का क्वेश्चन है वो he and his friends fully agree dash me, he and his friends fully agree dash me. And आपको फर्स्ट ऑप्शन में है टू, सेकंड में we, third में बाई एंड फोर्थ में फ्रॉम। जो इलेवेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यानी इलेवेंथ का बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी यहाँ पर विथ होगा। He and his friend fully agree with me. ठीक, ये आपको मालूम होगा कि एग्री, एग्री विथ समवन ये आपका फिक्स्ड प्रीपोजिशन है। समवन ये आपका फिक्स्ड प्रीपोजिशन है, जहां भी एग्री लगा वहां पर विथ लगाएंगे, लेकिन आप ध्यान देंगे कि बाद में आपको कोई व्यक्ति होना चाहिए या व्यक्ति के थॉट होना चाहिए, व्यक्ति से रिलेटेड। ठीक, एग्री विथ समवन या एग्री विथ समवन्स थॉट। ठीक, जैसे he agree, he agreed with my thought, यानी मुझसे रिलेट होना चाहिए, पोस्ट ऑफिस एस करके वहां होना चाहिए। ठीक, तो अब आप यहां पर विथ का उपयोग करेंगे। नेक्स्ट है मैं यदि आप चाहते हैं कि आपको ये फिक्स प्रीपोजिशन पर आपको वीडियो बना दे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें बता दीजिए कि हमें फिक्स प्रीपोजिशन पर हमें पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ वीडियो बनाकर बनाकर अपलोड कर दीजिए, तो हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। ठीक, नेक्स्ट है ही बोस्टेड, क्या है, he boasted dash his success in examination. ठीक, he boasted dash his success in the examination. And आपके फर्स्ट ऑप्शन में है टू, सेकंड में है फोर, थर्ड में है ऑफ, फोर्थ में है ऑन। जो बोस्ट के साथ ये मैं पीछे करा चुका हूं, ये सेंटेंस सेम टू सेम करा चुका हूं। ठीक, और बोस्ट के साथ जो फिक्स प्रीपोजिशन आता है वो आपका ऑफ आता है, यानी ट्वेल्व का सी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, बोस्ट ऑफ यानी बढ़ावा देना या बढ़ाना। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर में आपको सिनोनिम्स बताना है, थर्टीन और फोर्टीन में आपको सिनोनिम्स बताना है। ठीक, और सिनोनिम्स किसका बताना है, ट्रायल का, ट्रायल का सिनोनिम्स बताना है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ट्रिब्युलेशन, सेकंड नंबर में है प्रो प्रोसिक्यूशन। ठीक, सेकंड नंबर में आपका प्रोसिक्यूशन है। एंड थर्ड नंबर में examination of evidence, and fourth number में है एविडेंस। ठीक, जो थर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ट्रायल एक जुडिशियरी शब्द है। ठीक, और जो एविडेंस का एग्जामिनेशन होता है उसी को ट्रायल कहते हैं। ठीक, और ये आपका थर्टीन का सी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। और चलिए तो बाकी सब का देख लेते हैं। ट्रिबुलेशन, जो ट्रिबुलेशन है इसका अर्थ होता है समस्या। क्या अर्थ होता है, समस्या। ठीक, आप इसे कहीं नोट करते चलिए कि ट्रिबुलेशन का अर्थ होता है समस्या। ठीक, आप नोट कर लीजिए। और जो यहाँ पर प्रोसिक्यूशन दिया हुआ है ये ये भी जुडिशियरी वर्ड है। ठीक, इसका अर्थ होता है अभियोग्य, अभियोग्य। ठीक, आप इसे भी नोट कर लीजिए। एविडेंस का अर्थ होता है सबूत, आपको मालूम होगा एविडेंस का अर्थ होता है सबूत। नेक्स्ट देखते हैं, इस फोर्टीन्थ नंबर में आपको सिनोनिम्स बताना है। ठीक, और किसका बताना है, फ्यूरी, फ्यूरी का सिनोनिम्स बताना है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है फेंजी, सेकंड में है वायलेंस, थर्ड में है सोवर एंड फोर्थ में है स्पीड। आपको बताना है कि ए बी सी और डी में से कौन सा फैरी का, फ्यूरी का सिनोनिम्स होगा। तो जो फोर्टीन्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, फ्यूरी का अर्थ होता है, फ्यूरी का अर्थ जो होगा वो आपको क्रोध, रोष, आवेश होता है। ठीक, क्रोध, रोष, आवेश, ठीक। और जो फेंजी का अर्थ होता है इसका भी सेम मीनिंग होता है, यानी क्रोध, रोष, आवेश एंड ये आपका सिनोनिम्स हो जाएंगे ये दोनों, ठीक। जो यह बी नंबर में दिया हुआ है वायलेंस, वायलेंस का अर्थ होता है हिंसा, आप इसे भी नोट कर लीजिए, वायलेंस का अर्थ होता है हिंसा। एंड सी नंबर में सोबर दिया हुआ है, ठीक। जो सोबर का अर्थ होगा शांत, सौभाग्य, सोबर नेचर का होता है, यानी शांत नेचर, ठीक, शांत नेचर, ठीक, या सौम्य कह सकते हैं, वो लड़का बिल्कुल सौम्य है, वो लड़का बिल्कुल सोबर है, ठीक। तो आप इसे, इसका सोबर का हिंदी हो जाएगा शांत। आपको ये सौम्य, सौम्य का अर्थ होता है कि बिल्कुल शांत, गंभीर रूप से, ठीक। और स्पीड का आपको मालूम है कि स्पीड का अर्थ होता है तेज, ठीक। नेक्स्ट है 15 नंबर क्वेश्चन में आपको बताना है कि वॉलेंट्री का आपको एंटोनिम्स बताना है, वॉलेंट्री का एंटोनिम्स बताना है कि क्या होगा, ठीक। और जो फर्स्ट ऑप्शन में है वैल्यूएबल, सेकंड में है वायलेंट, थर्ड में है कंपलसरी एंड फोर्थ में है डेलिबरेटरी। जो फिफ्टींथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। वॉलेंट्री यानी होता है स्वयं अपने इच्छा से, और कंपलसरी यानी होता है अनिवार्य, यानी दूसरे की इच्छा से, ठीक। आपका ये वॉलेंट्री का एंटोनिम्स कंपलसरी हो जाएगा, ठीक। वैल्यूएबल का अर्थ होता है मूल्यवान, वायलेंट का अर्थ होता है हिंसा करने वाला, ठीक। और डेलिबरेटली का अर्थ होता है जानबूझकर, जो डेलिबरेटली का अर्थ होता है जानबूझकर, आप इसे नोट कर लीजिए, जानबूझकर, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है 16 नंबर, और ये क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है, इम्यून का अर्थ क्या होगा, ठीक। और ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक। क्यों? क्योंकि कोरोना वायरस है और ये कोरोना वायरस से रिलेटेड है कि इम्यून, इसलिए मैं आपको इसे दे रहा हूं कि आप होमवर्क के रूप में आप इसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि जो इम्यून का एंटोनिम्स, इम्यून का आपको एंटोनिम्स बताना है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी नंबर, सिक्सटी नंबर का आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि इसका कौन सा करेक्ट आंसर होगा, ए बी सी डी, यानी ए में डेंजर दिया हुआ है, बी में डिफिशियंसी दिया हुआ है, सी में सेफ्टली दिया हुआ है, डी में प्रोन दिया हुआ है। नेक्स्ट है seventy number, seventy number concise, and आपके ऑप्शन है wrong, smooth, precise and worldly.
वर्डी दिया हुआ है, वर्डली नहीं वर्डी, ठीक। जो 17 नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। कंसाइज का अर्थ होता है संक्षिप्त रूप में, आप पढ़े होंगे एक्सपेंडेड फॉर्म या शॉर्ट फॉर्म, तो उसे शॉर्ट फॉर्म को आपको कंसाइज यानी संक्षिप्त रूप में कहा जाता है, ठीक। आप इसे नोट कर लीजिए, मैं थोड़ा सा कलम चेंज कर ले रहा हूं ताकि आपको दिखाई दे। कंसाइज का अर्थ होता है संक्षिप्त रूप से, ठीक, और संक्षिप्त रूप से यानी छोटा रूप से, ठीक, संक्षिप्त रूप में, छोटा रूप में। वर्डली रॉन्ग का अर्थ होता है गलत, स्मूथ का अर्थ होता है चिकना, प्रिसाइज जो ये प्रिसाइज है इसका अर्थ होता है आपका ठीक, क्या अर्थ होता है ठीक, ठीक। प्रिसाइज का अर्थ होता है ठीक, ओके, बिल्कुल परफेक्ट, ठीक। एंड नेक्स्ट है वर्डी, जो वर्डी है इसका अर्थ होता है आपका अधिक शब्दों से या अधिक शब्दों वाला, आप इसे नोट कर लीजिए, अधिक शब्दों वाला, अधिक शब्दों वाला, ठीक। यदि आप अपना वोकेब इंक्रीज करना चाहते हैं, वोकेब को आप मजबूत करना चाहते हैं, जीडी अपना क्लियर करना चाहते हैं, तो आपको ऐसा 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 वर्ड आपको याद होना चाहिए, जैसे कंसाइज, ठीक, प्रिसाइज, वर्डली, ठीक, इधर इम्यून आ गया, डिफिशियंसी आ गया, प्रोन आ गया, वॉलेंट्री आ गया, ये सबको आपका हिंदी मालूम होगा। जबकि आप, आपके पास शब्द की कमी के कारण हम अपने भाषा यूज करने लगते हैं और वहां पर आपको इंग्लिश में आपको बात करना होता है, ठीक। जब आप इंग्लिश का वर्ड नहीं जानिएगा तो आप जीडी में भाग कैसे लीजिएगा, जीडी में पार्टिसिपेट कैसे कीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, तो 17 का आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट देखते हैं 18, आपको बताना है वन वर्ड, किसका वन वर्ड क्या होगा 18 में। और सेंटेंस है ये, a young woman who is not married, a young woman who is not married. And आपका जो फर्स्ट ऑप्शन में है मिस, सेकंड में मैडम, थर्ड में मेडन एंड फोर्थ में लेडी। जो 18 का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है 19 नंबर। 19 नंबर है one who abstains from intoxicating drink. Intoxicating drink यानी नशीला पदार्थ या नशीला जो, जो होता है ना बेवरेज, यानी नशीला नशा, जिससे नशा हो उसी को इंटॉक्सिकेट, इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स बोलते हैं, ठीक।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 19 का बी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है 20 नंबर में आपको बताना है कि एरर किस पार्ट में है। एंड ठीक, एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में फर्स्ट में दिया हुआ है, फर्स्ट 20 नंबर में none of the two players, second में है, सेकंड ऑप्शन में है वाज, थर्ड में है to qualify for the contest, and fourth number में डी यानी नॉन एरर दिया हुआ है। जो 20 का ये मैं क्वेश्चन एक बिल्कुल बढ़िया सा क्वेश्चन है, बिल्कुल आपके एग्जाम के पैटर्न से आधारित है और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ठीक, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और आपको बताना होगा कि 20 का जो ए बी सी और डी कौन सा होगा। ठीक, क्योंकि ये एक क्वेश्चन है जो बिल्कुल बढ़िया कॉन्सेप्ट पर आधारित है, इसलिए मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करूंगा। आप लोग से देखना चाहता हूं कि आप लोग कितना तैयारी कर रहे हैं। ठीक, तो आपको बताना है कि जो 20 है इसका कौन सा आंसर होगा, ए बी सी और डी। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं 21 और आपको कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट है 21, 21 दिया हुआ है bread and butter, first option में है, सेकंड में आर, सेकंड में ए होलसम फूड, फोर्थ में दिया हुआ है नो नॉन नो एरर। जो 20 का जो करेक्ट 21 का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी बी नंबर में आपका एरर है। ब्रेड एंड बटर एक प्लूरल सॉरी सिंगुलर सब्जेक्ट है और इसके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, यानी bread and butter is a wholesome food. ठीक, तो 21 का आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा और करेक्ट के जगह ये जो इनकरेक्ट है इसके पास पर क्या होगा, इसके प्लेस पर क्या होगा, तो इज हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है 22, 22 का फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है वन शुड, सेकंड में दिया हुआ है try to make the maximum, third में दिया हुआ है use of his time and fourth में दिया हुआ है नो एरर। तो जो 22 का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ये एक सिंपल सा था, आपको मालूम है कि जब भी आपका सब्जेक्ट वन हो तो यहाँ उसके बाद में जो इसका यूज होता है न हिज न हर न देयर्स न आवर्स, वंस यूज होता है। ठीक, तो यहाँ पर आपका वंस हो जाएगा हिज के जगह पर और यही आपका करेक्ट करेक्ट होगा। ठीक, तो 22 का आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है 23 नंबर में आई हैव है, I have seen in first option में है, सेकंड में the movie in the cinema hall yesterday, एंड फोर्थ नंबर में है नो एरर। तो जो 23 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका देखने से पता चल रहा होगा, यहां पर यस्टरडे दिया हुआ है और यहां पर प्रेजेंट का प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज किया गया है। ठीक, तो यहां पर हम दो तरह से सुधार सकते हैं, एक सी भी सुधार सकते हैं और एक ए भी सुधार सकते हैं। लेकिन ये ग्रामर का रूल कहता है कि यदि आप सेंटेंस में जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो जो फर्स्ट आपका एरर मिलेगा वही आपका मान्यता होगा। ठीक, तो आपको ए नंबर में आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी आई यहां पर यस्टरडे दिया हुआ है, यस्टरडे किस में होता है, पास्ट में यूज होता है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। ठीक, तो यहां पर पास्ट इंडेफिनिट का इस्तेमाल करेंगे, न कि प्रेजेंट का। नेक्स्ट है 24 नंबर में a box of apples, second number में दिया हुआ है आर, थर्ड में in the car and fourth में नो एरर। तो जो इसका 24 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। A box of singular subject के रूप में यूज, यूज होता है और यहां पर प्लूरल वर्ब लगाया है। ठीक, सो इसलिए आपका 24 का बी नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है 25, 25 नंबर में है he came and sat beside me and आपका अंत में दिया हुआ है no error. He came and sat beside me no error. आपको बताना है कि किस पार्ट में गलत है। तो जो एरर पार्ट है वो आपका सी नंबर आपका एरर पार्ट है। ठीक, यहां पर एस नहीं होगा, बिसाइड मी, बिसाइड मी यानी बगल में, वो आया और मेरे बगल में बैठ गया। ठीक, तो आपका ये 25 का सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। सो आज के लिए बस इतना ही। और मैं आर्टिकल का फर्स्ट वीडियो जो अपलोड कर दिया हूं, यदि आप लोग अभी तक नहीं देखे हैं तो जाइए देखिए और उसमें बताइए कि उसका कौन सा पार्ट आपको समझ में नहीं आया, हम उसको नेक्स्ट वीडियो में आपको ट्राई करेंगे समझाने के लिए। ठीक, ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक, सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.